अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं Faisal Mani Cricket Show. Fakhar Zaman की लाजवाब बैटिंग की बदौलत पाकिस्तान ने तो न्यूजीलैंड को हरा दिया और एक पहाड़ जैसा टारगेट 402 रन का टारगेट तो चेज करवा दिया, लेकिन वही बात आ गई कि one step at a time. और अब क्या करना है पाकिस्तान ने, देखें मिशन न्यूजीलैंड तो सक्सेसफुल हो गया है, अब मिशन सेमीफाइनल जो है वो हमें नजर आ रहा है और हमारे चांसेस सेमीफाइनल खेलने के बहुत बढ़ गए। अब सेमीफाइनल खेलना कैसे है तो ये आपको मैं बता दूं कि सेमीफाइनल खेलने के लिए अब न्यूजीलैंड ने हारना है श्रीलंका से और पाकिस्तान ने जीतना है इंग्लैंड से, तो पाकिस्तान थ्रू कर जाएगा और अफगानिस्तान अपने दोनों मैच हार जाए, एक भी मैच हार जाए तो पाकिस्तान का सेमीफाइनल का जो सीन है वो ऑन हो गया, तो पाकिस्तान सेमीफाइनल में जा रहा है। और fakhar Zaman और पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने जो मोमेंटम पकड़ा है, आउटस्टैंडिंग इनिंग, मजेदार सी इनिंग। देखें अगर पाकिस्तान जो है वो इंग्लैंड से खेलेगा लास्ट में और न्यूजीलैंड अगर जीत भी गया श्रीलंका से तो पाकिस्तान के लिए थोड़ी सी मुश्किलात होंगी। 130 रनों से पाकिस्तान को हराना पड़ेगा कम से कम। अगर न्यूजीलैंड ने मिसाल के तौर पर 50 करोड़ से अगर हरा दिया श्रीलंका को तो पाकिस्तान को 180, 130 रन पाकिस्तान पीछे है। जितने रन से न्यूजीलैंड जीतेगा वो रन उसमें ऐड कर ले तो वो सारा मिलाकर पाकिस्तान को हराना पड़ेगा जो है इंग्लैंड को। तो दुआएं ये करनी होगी कि कुदरत का निज़ाम जैसे पाकिस्तान के साथ चल रहा है वैसे ही चलता रहे और पाकिस्तान जो है वो आगे चला जाए, श्रीलंका को शर्म दिखा दे, श्रीलंका को गैरत दिखा दे और अच्छी सी जो है वो शिकस्त दे दे न्यूजीलैंड को, तो मज़ा ही आ जाए और पाकिस्तान जो है वो डायरेक्टली क्वालिफाई कर जाएगा। ना रन रेट की टेंशन लेगी पाकिस्तान को आखिरी मैच में, ना किसी चीज़ की टेंशन रहेगी। लेकिन इस टाइम में पाकिस्तान की जो टीम है उसको खुशियाँ मनानी चाहिए, पाकिस्तान की आवाम है जो क्रिकेट फैंस हैं उनको भी खुशियाँ मनानी चाहिए कि पाकिस्तान जो है वो सुरखरू हो गया और पाकिस्तान जो है वो एक बड़ा मैच जीतने में कामयाब हो गया। पहले इससे पहले पाकिस्तान ने सब छोटी टीमों का रहा था, लेकिन पाकिस्तान और fakhar Zaman के छक्कों की बदौलत आखिरी दो मैचों में दो इनिंग्स में fakhar Zaman ने 18 छक्के लगाए हैं और रोहित शर्मा और डेविड वार्नर ने सात सात इनिंग खेल के 20 छक्के लगाए हैं। तो fakhar Zaman के छक्कों का मुकाबला अब रोहित शर्मा भी नहीं कर रहे हैं, डेविड वार्नर भी नहीं कर रहे हैं। और जिस तरह पाकिस्तान क्रिकेट टीम को इन्होंने एक राह दिखाई है सेमीफाइनल की, एक उम्मीद दिखाई है पाकिस्तानी फैंस को। आज पाकिस्तानी फैंस 400 रन खाने के बाद बड़े ही मायूस थे और इंतज़ार कर रहे थे पाकिस्तान के वर्ल्ड कप के बाहर होने का, लेकिन पाकिस्तान ने जो हिम्मत दिखा दी है और वर्ल्ड कप के लिए एक उम्मीद बनाई रखी है। अब ग्यारह तारीख तक पाकिस्तान का जो वर्ल्ड कप का सफ़र है वो बरकरार रहेगा। fakhar Zaman की तो तारीफ करते ही रह रहे हैं हम, लेकिन साथ साथ हमने तारीफ करनी है अपने कप्तान बाबर आजम की। क्या ज़बरदस्त उन्होंने इनिंग खेली है और किस तरह की रोटेशन की है और साथ ही उन्होंने छक्के भी लगाए हैं, चौके भी लगाए हैं, हर बैट बॉल को उन्होंने पनिश किया है। तो एक बाबर आजम भी हमें आज अपने पुराने वाले बाबर आजम दिखे हैं, दोनों ही कॉन्फिडेंस थे। जब fakhar Zaman ने सेंचुरी बनाई तो बाबर आजम ने जिस तरह हाथ खड़ा किया और जो खुशी का इजहार किया, तो फिर बाबर आजम और पाकिस्तान क्रिकेट टीम जेल हो गई है। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो है बेशक लेट आए हैं लेकिन दुरुस्त आ गए हैं। इसमें अब कोई जो है वो पाकिस्तान की टीम एक होकर खेल रही है, कोई लड़ाइयाँ झगड़े जो है ख़त्म हो गए हैं। सबसे बड़ी बात यह है। और विक्ट्री जब भी मिलती है इस तरह की विक्ट्री, 402 रन आपने चेस किए हैं, बेशक डक पर पे किए हैं, जैसे बेशक डीएलएस पे किए हैं, लेकिन चेस चेस होते हैं। और आज तो केन विलियमसन ने भी पाकिस्तान की तारीफ की और कहा है कि यार पाकिस्तान डिजर्व करता है और अब हम जो है अगले मैच के लिए देखेंगे। तो सब परेशान हो गए हैं पूरी दुनिया और इंडियन मीडिया और भारतीय लोग जिस तरह पाकिस्तान का मजाक उड़ा रहे थे मैच से पहले, अब वो भी जो है वो पाकिस्तान की तारीफ़ों कर रहे हैं और fakhar Zaman की तारीफ़ें कर रहे हैं। मैं भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ था पहली इनिंग में, अब हमने भी बड़ी बुराइयाँ की है, लेकिन हमने जो कम बैक किया है, पाकिस्तान ने जो कम बैक किया है, आउटस्टैंडिंग कम बैक किया है। बहुत बहुत मुबारक हो पाकिस्तानी फैंस को। आज की जो विक्ट्री है वो सेलिब्रेट होनी चाहिए और मज़ा आना चाहिए पाकिस्तान की जीत का। तो कुछ मैंने आपको थोड़ा सिनेरियो भी बना दिया है, मैं बहुत एक्साइटेड था, मैंने कहा आपके साथ फटाफट ये सिनेरियो शेयर कर दूं। पाकिस्तान का अगला मिशन है, पाकिस्तानी फैंस का अगला मिशन है कि किसी भी तरह हमने जो है वो श्रीलंका को जितवाना है न्यूजीलैंड के खिलाफ। तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।